आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही मज़ेदार और चटपटा नाश्ता, जिसे बनाने में ज़्यादा से ज़्यादा 20 से 25 मिनट लगेंगे। ये नाश्ता बनाने में बहुत ही आसान है, बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा और इस नाश्ते को आप बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने ले लिए हैं आधा कप पोहे, जिन्हें मैंने अच्छे से छन्नी से छान लिया है। इन पोहों को हम मिक्सर जार में डालकर बिल्कुल महीन सा इसका पाउडर बना लेंगे। पोहे आप बारीक या मोटे वाले कोई से भी ले सकते हैं। अब इन आधा कप पोहों को हमें पीस लेना है। देखिए, इस तरीके से मैंने बिल्कुल महीन सा पाउडर इसका बना लिया है। टेक्सचर से आप जैसे सूजी होती है, उस तरीके से ये पोहे दिखेंगे। अब यहाँ पे मैंने ले लिया है एक बड़े साइज़ का आलू। कच्चा आलू है जिसे मैंने छील लिया है। इसे इस बारीक वाले ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। इस तरीके से आलू को ग्रेट कर लेंगे और ग्रेट करने के बाद इसे पानी से दो तीन बार अच्छे से धो लेंगे और धो लेने के बाद इसे पानी में ही डाल देंगे ताकि ये काले ना पड़े। ले ली है मैंने एक बड़ी कढ़ाई। कढ़ाई में हम डाल देंगे एक बड़ा चम्मच तेल। तेल के गर्म होने पर हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच राई, आधा चम्मच जीरा इसमें हम डालेंगे। अब इसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच तिल। तिल का टेस्ट इस नाश्ते में बहुत ही अच्छा आएगा। और ये मैंने बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाली है। आप अपनी स्पाइस जिस तरीके से आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो आप इसमें ज़्यादा हरी मिर्च डाल सकते हैं। अब अच्छे से मैंने इन्हें भुन लिया है। गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम करके इन सबको भुना था। अब यहाँ पे हम डाल देंगे एक कप पानी। हमने आधा कप पोहे लिए थे तो यहाँ हम एक कप पानी इसमें डालेंगे। गैस की फ्लेम को मैंने हाई कर लिया है। आधा चम्मच मैंने इसमें चिली फ्लेक्स डाले हैं और नमक हम स्वाद के अनुसार इसमें डाल देंगे। अब इस पानी में हम उबाल आने देंगे। ये मैंने बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी इसमें डाल दिया है। पानी में उबाल आ चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे ग्रेट किए हुए आलू। इन आलूओं को हमने पहले से ही दो तीन पानी से अच्छे से धो लिया था। इन आलूओं को हमें एक मिनट के लिए इस पानी में अच्छे से पका लेना है। अब इसमें हम डाल देंगे पीसे हुए पोहे। जिन पोहों का हमने पाउडर बनाया था, उन पोहों को हम इसमें डाल देंगे और गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम पे रखते हुए अच्छे से हमें इसे मिक्स करना है। जैसे जैसे चलाते जाएंगे तैसे तैसे ये गाढ़ा होता जाएगा और एक डो के फॉर्म में आ जाएगा। देखिए, इस तरीके से ये सारा मिश्रण डो फॉर्म में आ गया है। इस मिश्रण ने पैन को भी छोड़ दिया है। अब यहाँ पे हम गैस की फ्लेम को कर देंगे बंद और इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे। ज़्यादा ठंडा हमें इसे नहीं करना है, दो से पाँच मिनट के लिए थोड़ा सा हम इसे ठंडा कर लेंगे। फिर एक तेल लगी हुई थाली या प्लेट में, ट्रे में, किसी में भी आप इस तरीके से इसे सेट कर लीजिए।
हम इसे बिल्कुल ठंडा नहीं करेंगे, वरना ये नाश्ता हमारा आसानी से नहीं बनेगा। थोड़ा गर्म रहते हुए ही इसे हमें इस तरीके से फैला लेना है और इसकी मोटाई मैंने आधे से एक इंच रखी है। अब इसे थोड़ा ठंडा करने के बाद हम इसके मनचाहे पीसेस कर सकते हैं। आप स्क्वायर पीसेस, राउंड में पीसेस या ट्रायंगल पीसेस, किसी भी तरीके से इसके पीसेस कट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे लंबे लंबे इसके पीसेस कट करूँगी। आप चाकू या पिज़्ज़ा कटर की मदद से इसके पीसेस कर सकते हैं और उस पर आप थोड़ा सा तेल लगा लें ताकि आसानी से नाश्ता कट हो जाए और ये उस पर चिपके नहीं। इस तरीके से मैं सारे पीसेस इसके कट कर लूँगी। इस तरीके से मैंने सारे पीसेस कट कर लिए हैं। अब एक एक करके सारे पीसेस हम निकाल के प्लेट में रख लेंगे। इन पीसेस को आप फ्रिज में एयर टाइट कंटेनर में रख के दो से तीन दिन के लिए रख सकते हैं ताकि आप इसको बाद में भी फ्राई कर सकते हैं। अब इन्हें हम अभी से ही फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे मैंने कढ़ाई में तेल गरम करना पहले से ही रख दिया है। तेल अच्छा गरम हो गया है। अब हम इसमें सारे पीसेस डाल देंगे। ये नाश्ता झटपट से बनके तैयार हो जाएगा। 20 से 25 मिनट इस नाश्ते को बनाने में लगेंगे। अगर आपके पास कच्चे आलू से नहीं बनाना चाहते हो, उबले हुए आलू हैं तो आप उबले हुए आलू भी इसमें डाल सकते हैं। अब मीडियम टू हाई फ्लेम पे अच्छे से उलट पुलट करते हुए सारे पीसेस को हम फ्राई कर लेंगे। एक बैच को फ्राई होने में दो से तीन मिनट लगेंगे। जैसे ही एक बैच फ्राई हो जाएगा, उसमें हम दूसरा बैच भी फ्राई कर लेंगे। ये सारा नाश्ता मैंने कढ़ाई में से निकाल लिया है। देखिए इसका कलर भी कितना प्यारा आया है, खाने में ही लग रहा है कुरकुरे से एकदम बढ़िया सा नाश्ता ये बनके तैयार है। अब दूसरा बैच भी हम यहाँ पे फ्राई कर लेंगे। ये सारे नाश्ते को हम निकाल लेते हैं। आप इस नाश्ते को सॉस के साथ, ग्रीन चटनी के साथ, हरी चटनी के साथ किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। ये नाश्ता बिना चटनियों के भी खाएंगे तो बहुत ही पसंद आएगा। इस नाश्ते को हम शाम के समय इवनिंग स्नैक्स के रूप में भी बना के तैयार कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। मिलेंगे फिर इसी तरीके की नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।